रहूंगा, कबाड़ी नाथ नहीं रहूंगा। उन्नति हर आदमी को करना चाहिए। घर में कलह कलेश मत करो, राग द्वेष मत करो, उथल पुथल मत करो। पति पत्नी, भाई भाई, पिता पुत्र, सास बहू मिलकर सिर्फ और सिर्फ दो चीजें सोचो कि हमारे घर की उन्नति कैसे होगी, और दूसरी चीज सोचो कि हमारे घर में गुरु की भक्ति कैसे होगी। भक्ति से मन को शांति मिलेगी और उन्नति से घर में सुविधाएं बढ़ेगी। इसलिए उन्नति भी चाहिए। पिछली बातों को भूलना भी सीखो, बहुत याद मत रखो कि एक साल पहले मेरे पति ने क्या कहा था, छः महीने पहले मेरी वाइफ ने मेरा रूमाल खींचा था, ये था थी थे वो छोड़ो। तो अब सुधर जाओ, आज शाम से बदल जाओ, चेंज हो जाओ। जो भी अज्ञानता में भूल हुई है, कोई क्षमा करे ना करे, गुरुदेव की व्यास गादी तुमको माफ करती है, क्षमा करती है। याद रखता, अज्ञानता के वशीभूत होकर के कभी कभी बहुत पवित्र आत्माओं से भी गलती हो जाती है, लेकिन वो गलती आज क्षमा हो जाती है। पर आगे अब ज्ञान हो गया, अब पति को गाली न देना, सासू को भी गाली न देना, अपनी पत्नी के ऊपर मारपीट के लिए हाथ भी न उठाना। पत्नी नारायणी का रूप है और पति नारायण का रूप है। शिव जी जब भी पार्वती को पुकारते थे तो कहते थे, देवी तुम धन्य हो। पार्वती जी पुकारती थी तो कहती थी, हे भगवान तुम महान हो। पति पत्नी वो भी थे, तुम्हारे जैसे ही थे, कोई अलग टाइप के थोड़े थे। शिव जी थोड़ा सा सांप वाप की माला भी पहन लेते थे, स्नान स्नान भी कम करते थे, धूल वूल लगा लेते थे, लेकिन फिर भी पार्वती जी कहती थी, तुम मेरे भगवान हो। तुम्हारा पति तो बहुत अच्छी पैंट शर्ट पहनता है, तो कम से कम भगवान न कहो, लेकिन ये कहो पति देव तुम महान हो, तो कहो।